हलो दोस्तों मेरा नाम है हर्ष और आज की वीडियो में हम इस हजार्ड लैंप के बारे में बात करने वाले हैं कि इसका हमें कब यूज लेना चाहिए कब इसको हमें काम में लेना चाहिए उन सभी के बार में बात करेंगे इस वीडियो में तो वीडियो में शुरू से लेके अंतक जरूर बनी रहिएगा काफी दहता इंटरस्टिंग और इंफरमेटिव होने वाली है ये वीडियो तो दोस्तों जब भी खास करके इंडिया में जब भी हम गाड़ी कहीं पर खड़ी करते हैं दो-इस को दबा देते हैं जिससे हमारों चारों इंडिकेतर्स अन हो जाते हैं चार नहीं यह छे होते हैं दो तो वो साइडसाइड में होते हैं डोर के पास और और विम्स पे लगे होते हैं तो चार ही से हम consider करते हैं क्योंकि ज़्यादा तर चार ही होते हैं तो चारो indicators on हो जाते हैं और फिर हम गाड़ी को side में लगा लेते हैं दूसरे case में जब भी hulky full की बारिश होती है या जब भी खास करके जब जो लोग रात में चलते हैं वो इन blinkers को चला देते हैं और फिर वो अपना मज़े में चलते रहते हैं बिना किसी दिक्कत के तो दोस्तों ये दोनों ही चीजें गलत हैं आपको ऐसा नहीं करना चाहिए आप ट्राइंगल का जो सिंबल देख रहे हैं इसका ये मतलब ही है कि हसाडस सिटुएशन में हमें यूज करना है जब कोई प्रॉब्लम हो गाड़ी में या कुछ भी गाड़ी में ब्रेकड़ॉन हो जाए उस कंडिशन में हमें ये यूज करना चाहिए मान लीजिए अगर आप हाइवे पे चल रहे हैं किसी ट्रिपर हैं आप आप गाड़ी का टायर डिफलेट हो जाता है या पंचर हो जाता है तो आप गाड़ी साइड में लगा करके ब्लिंकर्स अन करके अपने फिर अपनी गाड़ी चेक कर सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है अगर गाड़ी का इंजन भी ब्रेकडाउन हो जाता है कुछ भी इशू आ जाती है तो साइड में लगा करके आप ब्लिंकर्स अन करके पिर अपना इशू देख सकते हैं क्या है दोस्तों यही सिंबल आपको उस पर भी देखने को मिल जाएगा जो हमारी स्टेपनी के साथ एक किट आता है ट्राइंगल वाला उसका मैं फोटो यहीं पर कहीं पर अटाच कर दूँगा तो उसमें भी यह वाली वो लाइट आती है रिफ्लेक्टर्स जिसे आप गाड़ी के थोड़ी सी पीछे लगा करके फिर अपना टायर चेंज करते हैं या कुछ भी अगर गाड़ी ब्रेकडाउन भी हो जाती है तो दोस्तों इंडिया में तो यह लोग ज़्यादा तर बारिश में ही यूज करते हैं जब भी चलना होता है कुछ-कुछ लोग तो ऐसे ही इसको जला करके घूमते रहते हैं जिससे उन्हें लगता है कि गाड़ी उनकी अच्छी लिखेगी या पताने क्या सोचके हैं गाड़ी को चलाते हैं कुछ-कुछ कंडिशन सें जिसमें आप इसको यूज कर सकते हैं अपनी सेफटी के लिए और दूसरों की सेफटी के लिए जैसे कि मान लिजी ए कहीं एकदम मौसलाधार बारिश हो रही है एक सिनारियो ये भी है कि मान लिजी एकदम dense fog है घना कोहरा जिसे कहते हैं धुंद कहते हैं जिसे अगर एकदम वो हो रखा है अगर आपकी गाड़ी में fog lights नहीं है तो आप इसका बेशक यूज कर सकते हैं वहाँ पर ये काफी useful साबित हो सकता है थोड़ी सी गाड़ी की visibility ये बढ़ा देगा जिससे की आप visible हो पाएंगे दूसरे दूसरे passengers को जो आपके सामने से आ रहे हैं दूसरे travelers को दूसरे drivers को जो आपके सामने आ रहे हैं या आपने पीछे चल रहे हैं उनको आप warn कर सकते हो कि मेरी गाड़ी में fog light नहीं है तो ये आप इसको जला करके घुम रहे हैं आपकी मैं इसको off कर देता हूँ और दोस्तों ये अगर मुसलाधार बारिश भी हो रही है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं ये ज़्यादा तर रिनो की गाड़ियों में नहीं आता है fog light अगर आप इसका वो top end भी variant लेंगे तो जैसे कि capture हो गया या tribeur हो गया इनमें fog lights नहीं आती है वहाँ पर इसमें tribeur में तो DRL दी हुई है capture में भी शायद वही पर DRL है लेकिन capture में भी fog lights नहीं है तो आप इसका use कर सकते हैं tribeur में अगर बारिश हो रही है बारिश मतलब हलकी फुल की बारिश नहीं लेकिना मुसलाधार बारिश हो रही है and visibility बहुत कम है आपकी तो आप इसका use कर सकते है and अगर धुन्द काफी जादा हो रही है आपको कुछ नहीं दिखाई दे रहा है तो आप इसका use बेशक कर सकते हैं इसमें कोई issue नहीं है तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल पर नहीं आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए and दोस्तों कोई भी सुझाव कमेंट्स या मेरी अगली किस टापिक पर वीडियो बनाऊं मैं उसके उपर अगर आपको कुछ कहना है तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं and वीडियो यहां तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद